दोस्तों भारत में आम जनता के बीच इतना आतंक वाद फैल चुका है कि हर समय देश में विस्पोर्ट, फाइरिंग या अन्य प्रकार की आतंक वाद गतिविदियां होने का अंदेशा लगाय जा सकता है इसी के गहरे अंदेशे के चलते कुछ समय पहले यानी 17 जून को हैदराबाद सित दर्बंगा जंक्शन पर दो आतंकियों के दौराद दो पहर के समय ब्लास्ट करने का मामला सामने आये था जिसे पुलिस ने इन यूपी के दो सगे भाई इमरान मलिक वह मुहमद नासीर मलिक को हैदराबाद से विसपोटक आतंकी हमला करवाने की साजिश के तहट गिरफतार किया था जब इस मामले में दोनों आतंकियों से पूस्ताच की गई तो इससे केमिकल बम धमाके में एक बड़ा खुला सा सामने आया सामने आया कि दोनों आतंकी रात्री में चलती ट्रेन में विसपोट करने की फिराक में थे जिस से अधिक से अधिक जन्माल की हानी हो सके और सरकारी संपत्ते को नुकसान पहुंचाय जा सके लेकिन वो अपनी साजिश में काम्याप नहीं हो पाए गौरतलब है कि यह है केमिकल बमधमा का 17 जून को दोपहर में दर्बंगा जंक्शन पर किया गया था लेकिन अगर चलती ट्रेन में विस्पोर्ट कराने की आतंकियों की यह साजिश सफल हो जाती तो कई लोगों की जान जा सकती थी आतंकियों का साजिश बम को चलती ट्रेन में 15-16 जून की मदे रात 3 को विस्पोर्ट करवाना था जानकारी के मुताबिक 15 जून की राद 10 बजे के आसपास सिकंदराबाद दर्बंगा एक्स्प्रेस सिकंदराबाद से रवाना हुई थी इस ट्रेन का पहला स्टॉपिच काजी पेट जंक्शन था यहां तक पहुँचने में इस ट्रेन को लगबग 54 मिनिट का समय लगता है आतंक्योंकि साजेस ट्रेन के काजी पेट से खुलने के बाद विस्पोट करने की थी लेकिन ऐसा हो ना पाया धमाका तब हुआ जब पारसल को दर्बंगा जंक्शन पर उतारा जा चुका था जानकारी के मुताबिक सिकंद्राबाद दर्बंगा ट्रेन की पार्सल वेन में रखे केमिकल विस्पोटको को सिकंद्राबाद स्टेशन से 132 किलोमीटर दूर काजी पेट जंक्शन पर व्लास्ट कराने की साजिश्ट